नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। सेकंड वीडियो है ये मेरी और कंटिन्यू मार्केट की अपडेट ही शेयर कर रहा हूं। ऐसा रेयर केसेस में होता है जब बाजार में कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज होती है तभी मैं कंटिन्यू दो वीडियो मार्केट पे बनाता हूं, अदरवाइज मैं मार्केट की पहली वीडियो में ही अपडेट देता हूं। मैंने पहली वीडियो में आपसे कहा कि कल एफ आई आई का ऑप्शन का डेटा बाइंग का आया है और आज एक्सपायरी है, तो मेरे को लगता है बाईस चार सौ की पुट खेल गए हैं ये, क्योंकि कल इन्होंने पूरे दिन पुट खरीदी, आज बाजार ने इन्हें धोखा दिया या फिर इन्होंने बाजार को धोखा दिया। उसके बाद जब पुट सस्ती हो गई होंगी सुबह सुबह, जब इक्कीस सॉरी बाईस छह सौ पे Nifty था तो इन्होंने एडिशनल बाइंग करी होगी और बाजार नीचे आके खड़ा हो गया है, ऊपर से तुरंत नीचे आया, लेकिन अभी एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी गिरावट आई है जहां Nifty ने बाईस तीन सौ का लो लगा दिया है और ये बनता था बाईस चार सौ के नीचे निकलते ही बनता था बाईस तीन सौ। लेकिन इस बीच में ये वीडियो बनाने का पर्पस क्या है, ये तो आपको भी दिख रहा है स्क्रीन पे। ये वीडियो बनाने का पर्पस है कि आप लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट चीजें बताना चाहता हूं। अगर आपको लग रहा है कि मार्केट तो ट्रैप कर रहा है, बेचकर निकल जाओ, तो आप एक दिन रुक जाइए। मैं तेजी की तरफ या मंदी की तरफ नहीं हूं, मैं आपको सही डिसीजन लेने में हेल्प करने की कोशिश करूंगा। अब मैं क्यों कह रहा हूं, देखो कभी भी बाजार में उस समय ट्रेड एक्शन मत लो जिस समय कोई ना कोई इवेंट हो, क्योंकि वो इवेंट चला जाता है, पोजीशन कट जाती है उस इवेंट के दौरान। अब आप समझिए आज हुआ क्या है, पहले कॉन्सेप्ट को समझो, गिरावट भूल जाओ थोड़ी देर के लिए, कॉन्सेप्ट समझो। कल ऑप्शंस में बाइंग हुई, खरीदारी, आज बाजार ऊपर चला गया। क्या कॉल ऑप्शन खरीद कर गए थे कल? मे बी पॉसिबल है। कॉल ऑप्शन खरीद कर गए, कल ऊपर बाजार चला गया, उन्होंने मोटा पैसा बना लिया, वहीं छोड़ दिया सारा। बाईस पांच सौ पे रेजिस्टेंस था, तुरंत अगले ही 25 मिनट में बाजार नीचे आया, ट्रेड करता रहा, ट्रेड करता रहा, नीचे पुट राइटर को भी खा गया बाजार। पुट राइटर कॉल राइटर थोड़ी थोड़ी देर के लिए दोनों ट्रैप हो गए। अभी बाजार ट्रेड कर रहा है, दोबारा से बाईस चार सौ आ गया, लीजिए बाईस तीन सौ साठ हो गया, साठ पॉइंट रिकवर कर गया। तो एक चीज क्लियर है कि आज अगर आप अपनी पोजीशंस को बेच रहे हो या फिर एडिशनल खरीदारी कर रहे हो तो अभी वेट कर लो। ये जो ट्रेड दिख रहा है आपकी स्क्रीन पे आज, ये बाइंग सेलिंग की मदद से नहीं हो रहा, मैं आपको इतना बता रहा हूं, ये एक्सपायरी रिलेटेड एक्शन है। अब क्यों है उसको समझो। क्या ग्लोबली कोई प्रॉब्लम बन रही है? नहीं बन रही। हाँ, अमेरिका दो दिन गिरा, वो एडजस्ट कर रहे हैं, कर दिया, दैट्स इट, फाइनल, इससे ज्यादा कुछ नहीं है। एफ I D I में एफ I I बेच रहे हैं, डी I I खरीद रहे हैं और एफ I I से ज्यादा खरीद रहे हैं, तो यहां भी कोई दिक्कत नहीं है। कल अमेरिका 40 पॉइंट नीचे बंद हुआ है, लेकिन अभी डाउ फ्यूचर 60 पॉइंट ऊपर दिख रहा है, तो यहां से भी कोई दिक्कत नहीं है। तो मेरा मानना यह है कि अगर, क्योंकि मेरे पास कुछ कमेंट्स आए थे कि अभी कुछ मत खरीदना, बेच दो, ये कर दो, वो कर दो, तो मैं वीडियो बना रहा हूं ताकि आप लोग अगर पोजीशंस को खाली कर रहे हो ना, तो आज नहीं कल कर देना भाई।
आज वेट कर लो, ये तो वॉलेटिलिटी है, ये किसी भी दिन ट्रिगर होगी इवेंट वाले दिन और एक्सपायरी पे खासकर। तो आपको आज कोई फ्रेश सेलिंग का डेटा ऐसा मिल नहीं रहा है, तो आपको पोजीशन आज खाली नहीं करनी है। आपको अगर करनी है, आपको सेलिंग लगती है, बाजार नीचे जाता दिखता है, उसकी कंफर्मेशन का वेट करो और वो कंफर्मेशन आएगी कल। आज तो एक्सपायरी है, आज कुछ कंफर्मेशन नहीं है। और ये जो बाजार अभी आपके लिए बाईस चार सौ के नीचे निकला है ना, मेरे को लगता है ये दोबारा ऊपर आना चाहिए और बाईस चार सौ से बाईस पांच सौ के बीच में क्लोजिंग आनी चाहिए Nifty की। एक्सपायरी है आज, दोनों कॉल राइटर पुट राइटर जो है वो पैसा बनाएंगे, ऐसा मेरे को लगता है, क्योंकि वीकली एक्सपायरी में ज्यादा शॉर्ट कवरिंग लॉन्ग अनवाइंडिंग मैंने नहीं देखी, मंथली एक्सपायरी में देखी है। तो मेरे को लगता है ये ऊपर नीचे दोनों तरफ ट्रैप कर दिया और एट the end ये बीच में हो जाएंगे बंद। तो जो दमदार है और जो कमजोर है इनके बीच में लड़ाई होगी। कमजोर वाला लॉस बुक करके निकलेगा और दमदार वाला अपनी पोजीशन में बैठा रहेगा। आपको मैंने कोई पोजीशन बनाने की राय नहीं दी, मैंने ये कॉन्सेप्ट जो चल रहा है उसको अपने हिसाब से व्यू जो मेरा बन रहा है वो मैंने डिस्कस किया है, that's it. बाकी मार्केट में पहली वीडियो में भी बोला कि कोई ट्रेड नहीं बनता है, आप भी फिर बोल रहा हूं कोई ट्रेड नहीं बनता है, क्योंकि एक तरफ मेरे पास जो, जो संकेत है वो कुछ भी नेगेटिव नहीं है, पॉजिटिव नहीं है तो नेगेटिव भी नहीं है, लेकिन मेरा बाजार दिन के दौरान निचले स्तर पर जा रहा है, तो मैं कुछ नहीं करूंगा, दो तरफा का ट्रेड बन रहा है नहीं लूंगा, छोड़ दूंगा। हर दिन कोई ना कोई एक्सपायरी है, कहीं और पैसा बना लूंगा अगर मेरे को लगेगा तो, बट अभी कंफ्यूजन वाले मार्केट में मैं कुछ नहीं करूंगा। हाँ, अगर किसी को फिर भी कुछ करना है तो मैं आपको एक लेवल बताना चाहूंगा, 22,430 का। ये जब ब्रेक होगा ऊपर तो फिर आप दोबारा से थोड़ा पॉजिटिव हो सकते हैं, अदरवाइज मेरे को लगता है अभी वेट कीजिए, वही बेटर है। डेलो पे डेलो लग रहे हैं बाजार में। स्टॉक स्पेसिफिक बात करूं कि प्रेशर कहां से बन रहा है, तो उससे पहले आपको एक चीज समझनी होगी कि मार्केट ब्रेथ अभी भी पॉजिटिव साइड पे ही है। मिड कैप हल्का लाल और हरे में झूल रहा है, small cap flat to positive ही है और Nifty बैंक में आधे परसेंट की तेजी ही देखने को मिल रही है। आज Nifty बैंक और फाइनेंशियल सर्विसेज को छोड़कर सब कुछ लाल निशान में है, ठीक है जी। और स्टॉक स्पेसिफिक बात करूं तो केईसी इंटरनेशनल ऑर्डर्स के बाद दमदार रैली में है, लेकिन एल्कली अमाइंस को देखो 11% रैली कर रहा है। केमिकल क्षेत्र पे फोकस करो, कंटिन्यू कह रहा हूं। गिरावट वाले स्टॉक्स का टॉप लूजर भी पांच साढ़े पांच परसेंट नीचे है, तो ये आपको दिखा, दिखा रहा है कि मार्केट में इतना कुछ खास वीकनेस कमजोरी है नहीं। Nifty में कमजोरी बन रही है क्योंकि 40 शेयर्स अभी नेगेटिव हो गए हैं, केवल 10 ऐसे स्टॉक है जो पॉजिटिव हैं और उन 10 में एक बड़ा नाम एचडीएफसी बैंक का है। यहां पे अगर कुछ दिक्कत आई तो फिर बाजार और नीचे जा सकता है। तो आपको आज की गिरावट में ही कुछ नहीं करना, आपको केवल ये समझना है एक्सपायरी रिलेटेड मूव है, मेरे को जो भी करना है कल करना है। आज की गिरावट ये जो ट्रेडर्स है ना ये कर रहे हैं बस। होप आपको सारी चीजें समझ में आई होंगी। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.